जय श्री राम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपनी YouTube videos को कैसे वायरल कर सकते हैं। बहुत दिन से आपकी ये खोजबीन जारी थी, आज आपकी ये खोज पूरी हो जाएगी। इस वीडियो में मैं आपको पूरे तरीके से बताऊंगा, अच्छे से समझाऊंगा कि कैसे आप अपनी YouTube video को वायरल कर सकते हैं। ये वीडियो देखने के बाद आपको कोई और वीडियो देखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। बस आपको अपने दोनों कानों में Earphones लगा के इस वीडियो को अच्छे से देखना है, अच्छे से सुनना है और अच्छे से समझना है। मैं वीडियो की शुरुआत कहीं से भी करूँ, लेकिन जाते जाते आपको अच्छे से समझा दूंगा। दोस्त देखो, सबसे पहले होता क्या है ना कि इस दुनिया में हर कोई हर कोई सफल होना चाहता है, हर कोई कुछ अचीवमेंट पाना चाहता है, और जब वो ऐसा नहीं कर पाता है तो बड़ा परेशान हो जाता है। और ये चीज़ YouTube पे हो आके सबसे ज़्यादा होती है। आप YouTube पे आए, अपना चैनल बनाए, वीडियोस पे वीडियोस अपलोड कर रहे हैं, आपकी वीडियोस वायरल नहीं जा रही हैं, तो ऐसे में आपका दिमाग ख़राब होने लगता है, आप गुस्सा होने लगते हो, आप चिड़चिड़े होने लगते हो, आप किसी से भी लड़ाई करने लगते हो, आप घर में अपनी माँ से लड़ने लगते हो, बहन से लड़ने लगते हो, पापा से लड़ने लगते हो, भाई से लड़ने लगते हो, मतलब सबसे, और ज-, जिसको आप सबसे ज़्यादा चाहते हो आप उससे भी चिड़चिड़े, मतलब चिड़चिड़ाने लगते हो, उससे भी झगड़ा करने लगते हो, और फिर आप अपना मन अशांत करते ही करते हो, अगले का ही मन अशांत कर देते हो। इससे क्या होता है, आप अपना रिलेशन भी बिगाड़ने लगते हो। यूट्यूब पे आने के बाद ये सारी स्थितियां होती हैं, मैं आपको बता रहा हूं। और Video Viral होने का राज क्या है यूट्यूब पे बता दूं मैं। देखो, यूट्यूब पे वीडियो ना कब वायरल होगी आप, आप नहीं जानते, मैं नहीं जानता, कोई नहीं जानता। आपको अगर कोई भी क्रिएटर बता रहा है कि भाई आपका ये क्रिएटर स्टूडियो ऐप खोल लो, ऐसे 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 सेटिंग कर लो, यूट्यूब Video Viral हो जाएगी, या फिर वीडियो अपलोड करने के बारह घंटे बाद ये काम करो, आपकी वीडियो अपलोड हो जाएगी, या फिर बार बार थंबनेल बनाओ, अलग अलग चेंज करो, आपकी Video Viral हो जाएगी, ऐसा कुछ भी होता नहीं है। मैं दो हज़ार सत्रह से यूट्यूब पे हूँ, मल्टीपल चैनल्स पे मैंने काम किया हूँ, अभी भी कर रहा हूँ, हालांकि मतलब अभी उत-, उतना काम नहीं कर पा रहा हूँ, लेकिन चैनल्स हैं, चार चैनल मेरे मोनेटाइज हैं, और मैं आपको एकदम डंके की चोट पे बोल सकता हूँ, कोई भी यूट्यूबर आपको ये नहीं बता सकता है कि कैसी Video Viral होगी और कौन सी Video Viral होगी। ये सारा चीज़ आपके लक पे डिपेंड करता है। यूट्यूब पे आने के बाद आप सिर्फ काम कर सकते हैं, आपके हाथ में अगर कुछ है तो वो वीडियोज़ अपलोड करना, आपके हाथ में इसके अलावा और कुछ भी नहीं है। सारा चीज़ यूट्यूब पे है, सारा चीज़ आपके लक पे है। बस आपको ये कोशिश करना है कि वीडियो जो भी आप बना रहे हैं उसमें नॉलेज अच्छी दें, उसमें इन्फॉर्मेशन अच्छी दें, वीडियो एंगेजिंग बने। जो भी आप बात कर रहे हैं वीडियो में तो थोड़ा मतलब मतलब की बात कीजिए, कोई फालतू की बात मत करें। <laughs> वैसे ये, ये जैसे ये, ये, ये जो चैनल्स आप देखते हैं, ऑलरेडी आप इस पे रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस देख चुके होंगे कि कैसे Video Viral करें, यूट्यूब कैसे बूस्ट करता है। तो ये चैनल्स ना, हम लोग के ये पूरे चैनल्स फालतू के ही हैं, कोई मतलब ही नहीं है। इन चैनल्स का कोई भी मतलब नहीं है और इन चैनल्स का कोई भी फ्यूचर नहीं है। लेकिन फिर भी आप लोग देखना पसंद करते हो तो हम लोग को वीडियो बनाना पड़ता है। हम लोग व्यूज़ के लिए और पैसे के लिए काम करते हैं इन चैनल्स पे। बाकी इन चैनल्स की तो कोई इज्जत नहीं है, ना ही मेरे को लगता है इन जैसे हम जैसे क्रिएटर्स की कोई इज्जत करता हो, क्योंकि आते हैं, भाषण देते हैं और चले जाते हैं। यूट्यूब पे Video Viral करने का आपको कोई भी ट्रिक नहीं बता सकता मैं, आपको बस इतना बोलूँगा कि रोज़ काम करो, यूट्यूब कोई ना कोई एक Video Viral निकालेगा। रोज़ काम करोगे तब। मैं अभी आठ महीने लगातार काम किया तब इस चैनल की एक वीडियो थोड़ी थोड़ी सी, बहुत थोड़ी सी वायरल गई थी, तो उस पर बीस हज़ार के आसपास व्यूज़ आए थे। पहली वीडियो, एक वीडियो, सिंगल Video Viral कराने के लिए, है ना, मतलब लाख में फिर भी नहीं गए। तो और, और पूरी क्वालिटी देने के बाद भी कई लोग आपको बोलते हैं, आपको भी लगता है कि क्वालिटी होगी तो ही Video Viral होगी, ऐसा कुछ नहीं है। ख़राब क्वालिटी पे भी Video Viral होती हैं और मैक्सिमम मैं कई बार देखता हूँ कि ख़राब वीडियो ही वायरल हो जाती हैं। ऑडियंस क्या देखना पसंद कर रही है आप वो चीज़ दिखाइए, Video Viral होगी। और आप ये भी नहीं बोल सकते कि ऑडियंस अगर देखना भी चाह रही है, आप फिर भी वो वीडियोस दिखा रहे हैं तो भी वायरल हो, ऐसा कुछ नहीं है। सारा चीज़ आपके लक पे डिपेंड करता है। मैं आपको बता दूं, देखो हम लोग जो मेहनत करते हैं ना, तो हमारी मेहनत ईश्वर देख रहा है, हमारी मेहनत नेचर देख रही है। तो जितना आप यहाँ पे मेहनत करोगे सारा फल नेचर आपको देगी, ईश्वर आपको देगा। तो कभी भी अपने काम में काम चोरी मत करो, कभी भी तिगड़म मत लगाओ। यूट्यूब पे आने के बाद आप अगर काम चोरी किए, अपने काम में तिगड़म लगाए, तो फिर नेचर भी ना बहुत होशियार है भाई, आपको देगी नहीं, ईश्वर भी आपको देगा नहीं। बस आप काम करो, रोज काम करो। एक राज है सिर्फ Video Viral होने का कि आपको रोज काम करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप रोज काम करोगे, अलग-अलग टॉपिक्स पे वीडियो बनाओगे, अलग-अलग टॉपिक्स पे वीडियो बनाओगे। अच्छा, रोज वीडियो अपलोड करने से भी क्या होता है ना कि यूट्यूब आजकल ऐसा हो गया है कि जब तक आप रोज वीडियो अपलोड नहीं करोगे तब तक आपके चैनल को आगे नहीं भेजता है। हर मतलब नए नए बंदों के सामने आपकी वीडियो जाती है रोज़ अगर काम करोगे तो, तो उसी में कभी आपकी कोई Video Viral हो जाती है। यही बस एक ट्रिक है यार Video Viral करने की, इसके अलावा कोई भी ट्रिक नहीं है। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कीजिए। एक चीज़ और बता दूं, अगर आप एक सफल यूट्यूबर बनना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो का लिंक है, आप प्लेलिस्ट का लिंक है, आप उन प्लेलिस्ट की सारी वीडियोस देखिए कि यूट्यूब पे कैसे काम करना है, यूट्यूब कैसे वर्क करता है, आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आएंगी। आप सब ने उन सभी वीडियोस को फाइव स्टार रेटिंग्स दी हैं। अगर आप एक सफल यूट्यूबर बनना चाहते हैं तो आप ज़रूर देखें, और मैं सीना ठोक के दावे के साथ बोल सकता हूं कि ऐसी बात यूट्यूब पे कोई नहीं कर रहा है जैसी बात मैं कर रहा हूं। आप एक बार यार, केवल एक बार मुझको सुनने का मौका तो दीजिए। आप बस एक बार सुनेंगे ना, वीडियो सारी सुनते रह जाएंगे, आपको इतना अच्छा लगेगा। तो बस इस वीडियो के लिए इतना ही। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए। मिलता हूं मैं आपसे अगले वीडियो में। Shree Sita Ram.